वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स तो welcome back to my channel guys. Guys तो आज हम बनाने वाले हैं अंडे के हलवे, जो बहुत ही लजीज और बहुत ही दानेदार बनने वाली है। तो ये देख सकते हैं आप ये कितना अच्छा बना है। तो ये हम इसे जर्दी के साथ बनाएँगे। तो आप लोग वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा और लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को एंड तक देखें। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, जिस पर मैंने दो टेबल स्पून के करीब मैंने घी ऐड किया है। अब मैं इसमें 1 कप के करीब मैं यहाँ पर मिल्क ऐड करूँगी और इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी दूध में एकदम मिक्स हो जाना चाहिए अच्छे से, तब तक हम इसे मिक्स करेंगे। अब हमें इसमें ऐड करना है milk powder. तो हम इसे हल्के हल्का ऐड करेंगे, मतलब थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएंगे और चलाते जाएंगे, क्योंकि इसमें लम्स नहीं आने चाहिए, इसीलिए हम इसे थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे इस तरीके से। ये बहुत ही यूनिक डिश है, आप इसे अलग तरीके से बनाएं। डिज़र्ट का बहुत ही अच्छा है। ठंड में तो गाजर के हलवे के साथ साथ अंडे का भी हलवे के अलग मज़ा है, तो आप इसे ज़रूर बनाइए। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारे मिक्स कर दिए हैं। अब यहाँ पर मैं यहाँ पर चार अंडे का बना रही हूँ हलवा। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो आप ज़्यादा लो। और यहाँ पे मैं food color ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आप जितने अंडे का बना रहे हो आप उस हिसाब से milk powder, घी, दूध, उस हिसाब से आप क्वांटिटी मेंटेन कर लेना। तो यहाँ पे मैं इसे सबको अच्छे से मिला लूँगी इस तरीके से। यहाँ पे हम जर्दी और पिलाई दोनों के साथ हम बना रहे हैं ANDE KA HALWA। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल मिक्स हो गया है। मैंने इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो देख सकते हैं ये हमारा दूध इस कंडीशन में हमें चाहिए, बिल्कुल खोआ के फॉर्म में। देख सकते हैं बिल्कुल दूध सूख चुका है। तो इस तरीके से आप इसे पका लें एकदम दूध में। आपको करीबन पंद्रह मिनट से बीस मिनट लगेगा इसे पकाने में। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ suger powder. आप suger powder ही डालें, आप नॉर्मल जो भी चीनी होती है आपके घर में उसे पीस लें और बस इसमें डाल दें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आपको जितना मीठा पसंद है आप उस हिसाब से डालें। मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ डाल लिया जितना मुझे चाहिए। अब इसमें मिक्स कर लिया हमने अच्छे से। अब मैं इसमें ऐड करूँगी घी। तो आप अच्छा से मतलब एक प्याली भर कर इसमें घी ऐड करें। घी हमें एकदम मावा के ऊपर तक चाहिए, इतना घी हमें चाहिए इसमें।
घी आप अच्छे से भर के डालें। तो इस तरीके से हम इसे मिला लेंगे और साइड से हम इसे निकाल निकाल के इस तरीके से हम मिलाते जाएँगे। हमें चिपकना नहीं चाहिए अगल बगल। तो इस तरीके से मिला लें। हमारा खोआ एकदम रेडी है। इसमें हम ऐड करेंगे अब हमारा जो मिक्सचर था अंडे वाला बैटर, वो हम इसमें धीरे धीरे करके ऐड करेंगे और एक हाथ से ऐड करेंगे, एक हाथ से हम चलाते जाएँगे एकदम फटाफट से। आप थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें और यूँ चलाते जाएँ, बिल्कुल। इसमें लम्स नहीं आने चाहिए और इस ये अंडा बिल्कुल पकना नहीं चाहिए बिल्कुल भी। तो हम अगर ढेर सारा डाल देंगे तो ये बिल्कुल अंडा पक जाएगा और ये दानेदार नहीं बनेगा। तो आप इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें। तो हमें थोड़ा थोड़ा ऐड कर करके इसे हमें एकदम अच्छे से मिक्स करते जाना है। ये देख लीजिए, बिल्कुल पका नहीं है, हम इसे बिल्कुल दानेदार बनाएँगे। तो इस तरीके से अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। फिर थोड़ा ऐड करें और मिक्स करते जाएँ इस तरीके से। ये थोड़ा थोड़ा ऐड करके हमें इसे मिक्स करते जाना है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। तो ये देखिए मैंने सारे चीज़ को डाल दिया, ये अब इस फॉर्म में आ चुका है बिल्कुल दानेदार। तो करीबन मुझे चलाते रहना, आप लोगों को बिल्कुल रुकना नहीं है। बीस मिनट के बाद ये बिल्कुल दानेदार बन गया है, हमारा अंडा का हलवा बन के तैयार है गाइस। चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना गाइस प्लीज़।